हेलो बच्चों, आप सब कैसे हो? मैं हूँ Shaily Sharma, आपकी टीचर और आपकी सबसे अच्छी दोस्त। क्या आप जानते हो आज हम कौन सी कहानी सुनेंगे? तो बच्चों, आज की कहानी का नाम है बगुला भगत। एक बहुत चालाक बगुला था। उसका सारा जीवन तालाबों से मछलियाँ, केकड़े आदि पकड़ने में ही बीता था। परंतु जब वह बूढ़ा हो गया और शिकार करने योग्य नहीं रहा तो अपने भाग्य को कोसने लगा। जवानी में जो मित्र उसके आगे पीछे घूमते थे, हाथ जोड़कर उसे सलाम करते थे, अब वे सब उससे दूर भागने लगे थे। मगर बगुला बहुत चालाक था। अब उसे अपना पेट भरने के लिए एक चालाकी सूझी। बगुला एक दिन तालाब किनारे दुखी होकर बैठा था। उसे दुखी देखकर केकड़े ने उसके पास जाकर उससे पूछा कि दादा क्या हुआ, यहाँ अकेले क्यों खड़े रो रहे हो? तो बगुले ने कहा, मेरे प्यारे बच्चे, क्या तुम यह जानते हो कि मैं आजकल एक टांग पर खड़े होकर भगवान की पूजा करता हूँ? भगवान ने आज ही मुझे बताया कि इस तालाब का सारा पानी अब सूखने वाला है। तुम जानते हो कि पानी हम जैसे जलीय जीवों के लिए कितना आवश्यक है। तो केकड़े ने कहा कि हाँ, हम तो पानी के बिना एक पल भी जीवित नहीं रह सकते। केकड़े ने यह बात सुनी तो उससे सब्र न हुआ और वह दौड़ा दौड़ा अपने दोस्तों के पास गया और उन्हें सारी बात बताई। तो सबने मिलके उस बूढ़े बगुले के पास जाने का निश्चय किया। कछुए, केकड़े, मछली सब जलीय जीव इकट्ठा होकर बगुले के पास गए और हाथ जोड़कर कहा कि दादा, हमें बचाने का कोई रास्ता बताइए। तो बगुले ने कहा कि तुम सब मुझे जान से भी प्यारे हो, मैं तुम सबको बचाने के लिए अपनी जान तक कुर्बान कर दूंगा। मैं बूढ़ा हो गया तो क्या हुआ, मेरी इन बूढ़ी हड्डियों में अभी भी इतनी ताकत है कि मैं तुम लोगों को बचा सकता हूँ। बगुले ने कहा कि इससे बचने का एक ही उपाय है, मैं तुम सबको बारी बारी से अपनी पीठ पर बिठाकर साथ वाले जंगल के तालाब में छोड़ आता हूँ। तो यह उपाय सभी को पसंद आया और सभी बगुले की प्रशंसा करने लगे। मगर वे सब नहीं जानते थे कि उन्होंने कौन सी मुसीबत अपने सर ले ली है। वे सब उस दुष्ट बगुले की चाल को नहीं समझ पा रहे थे। अगले दिन से बगुले ने अपना काम चालू किया। सबसे पहले उसने मछलियों को अपनी पीठ पर लादा और जंगल की पहाड़ी पर ले जाकर उनका शिकार कर लिया।
दो तीन दिन तक वह ऐसा ही करता रहा। जब उसका मन मछलियों से भर गया तो उसने केकड़े का नंबर लगाया। वह केकड़े को भी उसी पहाड़ी पर ले गया जहां मछलियों को ले गया था। मगर केकड़े को पहाड़ी पर मछलियों की हड्डियों का ढेर दिखाई दिया। तभी उसके दिमाग में खतरे की घंटी बजी। मगर उसने बगुले को कुछ भी पता नहीं चलने दिया। उसने पूछा, दादा, अब तालाब कितनी दूर है? तो बगुला अकड़कर बोला, मैं तेरा नौकर नहीं हूँ जो तुझे अपनी पीठ पर बिठाकर तालाब तक पहुँचाऊँ। मैं तो तेरा शिकार करने के लिए तुझे यहाँ लाया हूँ। केकड़े का बगुले से जान बचाना आसान तो नहीं था, परंतु उसने हिम्मत नहीं हारी। उसने सोचा कि अगर मैं मर भी गया तो क्या, मेरे साथी तो बच जाएंगे। और उसने बगुले की गर्दन पर ज़ोर से हमला कर दिया और उसे काट लिया। दर्द के कारण बगुले के गले से ज़ोर से चीख निकल गई और केकड़ा भी ज़ोर ज़ोर से चिल्लाया। उनकी आवाज़ें सुनकर बाकी के जीव जंतु भी इकट्ठा हो गए और उन सब ने मिलकर उस बगुले को मार डाला। उस धोखेबाज और पापी बगुले की जान लेकर ही सबको शांति मिली। तो बच्चों, मोरल ऑफ द स्टोरी ये है कि हमें मुसीबत के वक्त घबराना नहीं चाहिए, बल्कि उसका डटकर मुकाबला करना चाहिए, जैसा कि इस केकड़े ने किया। तो आपको ये कहानी कैसी लगी, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और इस कहानी के बारे में अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर बताना। और हाँ, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। Okay, bye bye, take care.